खरगोन जीले में गुद्वार को बस स्टेंट शेत्र स्थित शिराम मंदिर में आयोध्या से पहुंचे पूजित अक्षत कलशों को 219 मंदिरों से आए भक्तों के बीच वित्रित किये गए जोड़े से भक्त कलश लेकर अपनी बस्तियों में पहुंचे 219 कलशों को शिरुधारी कर जब महिलाय शोभायात्र की रूप में निकली और शामिल सनातनियों ने जब एक स्वर में जैश्री राम का जैगोश किया तो समुचर शेत्र राम मैं हो गया राधा गूपिनाथ मंदिर की भजनमंडली द्वारा गाय जा रहे सूमधुर भजनों से वातावरन भक्तिमय बना रहा वही हजारों के संख्या में जूटे सनातनियों के हाथों में लहराते भगवाद्वश के वीच श्री राम दर्बार के रूप में बग्यों से सजे नन्हे बच्चे कलश यात्रा में आकर्शन का मुख्य केंदर रहे वहें गरगर आमंतरन स्वरुप पहुंचे कलश यात्रा में शामिल त्रिलोक डंडीर बबलुपाल अजे रगुवन्शी आदिद्वर बताया गया है कि ओक्त पूजित अक्षत कलश अयोध्या मंदिर 22 जन्वरी को होने वाले प्रभू श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा म समारों के आमंतरन स्वरुप पहुंचे हैं यह कलश आज 219 बस्तियों के मंदिरों में कलश यात्रा की रूप में पहुंचाए जा रहे हैं जहां से गुरुवार को कलशों में रखे गए अक्षतों को बस्तियों में निवासरत सनातनियों के गरगर आमंतरन स्वरुप इसी के दमयान यहाँ पर जो अच्छा अब यहां से सभी उड़ा किया जाएगानागानू, और उसको क्लास भूइत थर परमाय जायगा र। पराटे जाते यहाद कि नben जान जाएगा, कि सभी रगाति ले नजो बहुंत है और अपने का इगटे रहे और अपने आयुदेश्य की पाहन नाम की इपा प्योर रहत रहा करें और सभी बिले क्यों का है। विलों पंडीश। आज उद्देश्य तो देशा है कि अभे पांचोगार से फूल की लगाई। जो कि भगवान की राम एक एंट में बेचे थे। आज भगवान की राम अपनी इस्ता ही जगा भवे राम मंदिर में बिडाजमान होने जा रहा है। वाविस्तारिक को भवे राम मंदिर का उभारामब है। और हमारे श्री राम जी आज अपने इस्तान पर विराजीत होंगे। आज पूरा चहर पूरा खरगोन चहर एक एक बच्चा बच्चा आज अप्यक लेने श्री राम मंदिर धरम साला में पदा रहा है। वर खरगोन से अब्रार पठान की एरिपॉर्ट। झाल